नमस्कार दोस्तो आज हम बात कर रहे हैं एयुद्या की सर्यू नदी के प्राची नितिहास के बारे में क्यों प्रसिद्ध है सर्यू नदी क्या है इसका प्राची नितिहास चलिए जानते हैं दोस्तो हमारा देश भारत न जाने कितनी विविजिताओं से भरा हुआ है कितने पहाड जरने और खूब सूरत नदियों से बना हुआ है ये देश कई तरह की खूबियों को समेटे हुए है खास तोर पर जब बात नदियों की की जाती है तब इनका इतिहास काफी पुराना है नदियां हमारे देश के कई हिस्सों की जीवन रेखा के रूप में सामने आती है जहां गंगा, यमुना, गोदावरी और नर्मदा जैसी पवित्र नदियों ने अपना एक अलग इस्थान बनाया वहीं सर्यू नदी प्रभू स्री राम के वनवास काल से लेकर उनके अध्यवापसी तक की साक्षी बनी है वास्तिविक्ता जाये कि नदियां अपने पवित जाने कितने सालों से कायम रखती है नदियों के बात करी जाए तो सर्यू नदियों का अलग इतिहास और पहचान है जिसका नाम सुनते ही मन राम की नगरी में पहुच जाता है भौवोलिक द्रश्टी से देखा जाये तो सर्यू नदिः वास्तों में सारदा नदी की एक श उत्तर प्रदेश की भूमी के माध्यम से अपना प्रवह चारी रखती है सर्यू नदी उत्तर प्रदेश में सबसे प्रमुख जलगा मार्गों में से एक है जो सर्मुल हिमालाई से निकलती है सर्यू नदी का उल्लेक प्राचीर हिंदू सास्त्रों जैसे वेद और रामायड में है हिंदू पाराणिक कथाओं कि माने तो सर्यू नदी किसी भी नदी की एक सहायक नदी नहीं है बलकि हिंदू समुदाय के महाकाव वे पौराडिक ग्रंत रामायड में वर्डित जल का एक निकाय है सर्यू उत्तरपदेश के अयुद्या नगर से होकर बैतिये जिसे स्री राम की नगरी भी कहा गयाता है भगवान स्री राम का जन्म साक्षी बनने में सर्यू का खास यूग्जान है अयुद्या वास्तों में सर्यू नदी से सम्रद्ध है जो वर्तमान में एक प्रमुख परेटन इस्थल के रूपने सामने आया है भगवान स्री राम का जन्म अधिकान सहर चो सर्यू नदी के तड़ पर इस्तित है उसमें कई परिटक इस्थल भी है तो दोस्तों या वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट सक्षन में जरूर बताएं और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चनल को सब्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करें धर्न्यवाद रादे रादे जैस्री विष्णा